साल 2023 में D-Pharma यानि की Diploma in Pharmacy में admission लेना चाहते हैं तो इन दो बातों का आपको ध्यान रखना है पूरी डिटेल में discuss करेंगे इसके regarding और D-Pharma admission लेने के लिए हो जाओ सावधान जैसा कि आप सभी जानते हैं जबी भी कोई session start होता है साल 2023 session start हो चुका है और काफी सारी inquiry आती है कि सर D-Pharma में admission लेना है साल 2023 से क्या कुछ changes हुए है इसके admission process में और यहाँ पे हमें admission लेते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है इसके बारे में complete detail में बात करेंगे भाईया जो भी student D-Pharma में admission लेना चाहता है complete बात सुन लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful होने वाली है क्या कुछ changes हुए है इसके बारे में complete बात करेंगे और साथ ही जैसा कि आप सभी जानते हैं इसके बात करने के बाद आपको काफी सारे jobs के साथ साथ खुद का own business करने का भी बहुत ही बड़ा option मिल जाता है सर साल 2023 में मैं D-Pharma में admission लेना चाहता हूं मुझे किस बातों का ध्यान लगना है तो सबसे बड़ा सवाल जो है यहां पर यह आ जाता है भाईया कि साल 2022 में है ना साल 2023 के फरवरी मैंने में PCA यहने की pharmacy counseling of India की तरफ से एक notification आता है जिसमें की clearly mention है कि भाईया साल 2022 से है ना साल 2022 23 से जो भी D-Pharma में admission लेगा जो भी student D-Pharma में admission लेगा उसको exit exam देना ही देना है सर यह क्या होता है exit exam तो simple ही मैं आपको बता हूँ काफी सारी आप YouTube पे search करेंगे आप detail में जान सकते हैं अभी मैं briefly बता रहूं simple है कुछ नहीं है अगर आप 2 साल complete कर लेते हैं D-Pharma तो पहले तो सीधा आपको license मिल जाता था तीन मेने की training करने के बाद सीधा सीधा आप license के लिए apply कर सकते थे बट अभी regulation चेंज हो चुके है exit exam अभी तक पहला exam हो चुका है क्या सर नहीं हुआ है साल 2022 में जिसने admission लिया है उनका पहला exit exam भी होगा और होगा definitely होगा क्योंकि यह जो मैं आपको बता रहा हूं यह official notification की बात है तो पहले क्या होता था सीधा आप apply कर सकत है इसमें अगर आप pass करेंगे फिर ही आप registration के लिए apply कर सकते हैं फिर आपको drug license मिलेगा ऐसे नहीं मिलने वाला है यह सबसे बड़ा changing जो है वो साल 2023 के बाद आपको देखने को मिला है कोई ऐसा बोलता है आपको भाईया exit exam नहीं होगा हम करवा लेंगे कैसे करवा लेंगे तो भाईया इस बात में मत रहना क्योंकि मैं जो आपको बता रहा हूँ exit examination की बात यह proper official है 2022 stage से लागू होगा ही होगा second क्या कुछ बात रहने वाली है अब देखी यहां पे देखे काफी सारे student का यह भी message आता है कि सर हमने एक और चीज सुनी है कि 12 के बाद 5 साल के अंदर अंदर अगर deform admission लेना चाहते हो तो हो जाएगा otherwise नहीं होगा क्या यह implement हो गया है या फिर होना है तो यहां पे मैं आपक क्लियर कर लेता हूं बाइया कि यह जो second बात जो है काफी student पूछता है मुझे यह अभी तक officially implemented नहीं है only for यह जो है मतलब की सोचा गया था ऐसा कि ऐसा किया जाए या नहीं किया जाए तो इसके रिगार्दी एक छोटा मोटा notification आया था बट यह जो second है कि बाद 5 साल के अंद agreement नहीं है बट exit exam जो है आप सुन रहे है तो बिलकुल भाया लागू हो चुका है इस बात का अब ध्यान रखना जो भी स्टुडेंट साल 2023 में डी फार्मा में admission लेना चाहते हैं और भी ऐसी inquiry के लिए क्या कुछ करना है आपको तो देखी यहां पर आप देख पा रहे हैं व जौब सीकर जो जौब पाना चाहते हैं उनके लिए मैंने अलग फॉर्म बना दिया है और जो भी स्टुडेंट व दिगॉर्र इनक्वारी जानना ॉर एक सिंपल सा मेंने फॉर्म बना दिया है जिसमें कि आप अपनी डीटेल जो है वह पूरी दे सकते हैं और जो भी हमार कर सकते हैं कि किस हिसाफ से admission के लेते समय क्या कुछ आपको ध्यान रगना है कैसे क्या कुछ रहने वाला है admission को लेकर complete detail जो है वह आप जान सकते हैं चलिए तो कैसा लगा आपको information जरूबताए कमेट सेक्शन में like करें सब्सक्राइब करें ऐसा ही फार्मा रिगारिंग न्यूस अबडेट वेकेंशी बडेट वीडियो लेक्चर्स के लिए keep watching stay tuned